मेरे को एक चीज़ समझ में नहीं आ रही, जैसे मैंने अभी रील डाली थी इंस्टाग्राम पे कि रोमन और कोडी में कौन जीतेगा, प्रेडिक्शन करके बताओ, और जो भी जीतेगा उसको मैं पाँच सौ रुपये दूंगा। कोई भी एक विनर होगा जिस पे किसके कमेंट में ज़ीरो लाइक्स होंगे और वो विनर भी होगा लाइक रोमन या कोडी में से, ठीक है। अब मेरे को ये समझ में नहीं आ रही कि अब उनको कैसे बताऊं कि यार वो रील एक अप्रैल को डाली थी मैंने। भाई यार इंस्टाग्राम पे क्या दानव हूँ मैं यार। तो यस मैं चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड में हूँ 3dxchetan। WrestleMania 40 के प्रेडिक्शन करते हैं। लंबा कार्ड है, लाइक अगर हम दोनों मैचेस को कंबाइन करेंगे तो तेरह मैचेस अभी तक कंफर्म हो चुके हैं। मेरे को लग रहा है कि कहीं एक दो मैचेस और ना आ जाए, क्या पता, या एक दो हट ना जाए, जो भी है हो सकता है, क्योंकि अभी एक स्मैकडाउन बची हुई है। बट मेरे को लगता है कि this is the best time जब मैं प्रेडिक्शन वीडियो निकाल सकता हूँ। इसके बाद मुझे नहीं लगता कि टाइम मिलने वाला है, अचानक से wrestlemania मुंह पे आ जाएगी। खैर सबसे पहले हम शुरू करने वाले Rhea Ripley versus Becky Lynch के मैच से, women's world championship, and I won't be shocked अगर ये स्टार्ट करेगा शो को। बट मेरे को समहाउ लगता है कि अगर ये लैडर मैच से करते स्टार्ट तो वो ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बट क्या Rhea Ripley versus Becky Lynch मेरे को लगता है कि वुमेन्स डिवीजन में सबसे स्ट्रॉन्ग मैच है, बेली वर्सेस इयो स्काई से भी ज़्यादा। बिल्ड पता नहीं लग रहा था long term build Bayley versus Iyo Sky का है, but I still prefer Rhea Ripley versus Becky Lynch, क्योंकि इसमें जो इंटेंसिटी मेरे को देखने को मिली उस, उसकी वजह से मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड हुआ हूँ। रही बात विनर की, तो I think I am going to pick Rhea Ripley as the winner. You know why? Because Becky Lynch हर कोई पिक कर रहा होगा और हो सकता है कि बेकी लिंच के जीतने के भी चांसेस ज़्यादा होंगे, बट मेरे को लगता है कि रिया रिप्ली का जीतना बेकी लिंच के ऊपर बहुत बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है। अदरवाइज तो फिर बोरिंग हो जाएगा, अदरवाइज फिर हम हर बार विनर प्रेडिक्ट करना इजी कर लेंगे, फिर तो पता चल ही जाएगा कि अच्छा ये तो जीत ही जाएगा आराम से। जस्ट because किसी की ऐसी स्टोरी रही है डज not mean कि उसको जिता ही देना चाहिए। I think कि रिया रिप्ली का जैसा डोमिनेशन रहा है उसको डोमिनेशन अपना कंटिन्यू रखना चाहिए। काफ़ी भाई साहब इस पर ऐसे चैंपियंस होने वाले हैं जिसमें कि अगर उन्होंने रिटेन रखा तो लोग शौक होने वाले हैं। मेरे को लगता है कि इसमें भी सेम केस होने वाला है। अगला मैच है gunther वर्सेस सैमी ज़ेन का इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप मैच। अच्छा, इनकी भी लॉन्ग टर्म राइवल, इनकी लॉन्ग टर्म कैसे, आज से बारह साल पहले इनके बीच हमें इंडीज में ट्रायोलॉजी देखने को मिली थी जहां पर चैंपियनशिप भी स्विच हुई थी, है ना। दो बार gunther ने जीता था मैच और एक बार सैमी ज़ेन, कह लीजिए एल जेनेरिको ने, ठीक है। तो वही चीज अब फिर से रिपीट होने वाली है। gunther और सैमी ज़ेन आपस में आमने सामने लड़ने वाले बारह साल के बाद। gunther ने बोला तो कि भाई तूने तू मेरे को हरा ही नहीं सकता, हरा हाउएवर बारह साल पहले एक बार हराया था सैमी ज़ेन ने, तो उसी चीज़ को दोबारा से सैमी ज़ेन को रिक्रिएट करना है ना। सैमी ज़ेन के लिए हर कोई रूट कर रहा है, but what if Gunther retains the championship, ठीक है। मैंने रिया रिप्ली के लिए जो बोला मैं वो gunther के लिए शायद से ना बोलूं। हाँ, gunther अगर जीतता है मुझे कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, but I am picking Sami Zayn फॉर this, because मेरे को लगता है कि सैमी ज़ेन का जो इंटरकॉन्टिनेंटल या फिर सिंगल्स टाइटल के लिए रेन है जो कि जो कि फैंस डिजर्व करते हैं, वो अभी तक आया नहीं है। वो लास्ट टाइम जो शिंस्के नाकामुरा के साथ आया था इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल रेन सैमी ज़ेन का, मेरे को लगा कि उसको ओवर शैडो करना चाहिए बेबी फेस सैमी ज़ेन को, and that's what we need. और मेरे को लगता है इस समय प्लेस भी है, टाइम भी है, स्टेज भी है, सेट भी है, सब है भाई सब। Sami Zayn can do that, so that's why I am predicting Sami Zayn. Next up we have the Judgment Day, DIY, Awesome Truth, the New Day, A Town Down Under, New Catch Republic के बीच होगा six pack tag team ladder match for the undisputed WWE tag team championship. दोनों टाइटल्स को ऊपर लटका देंगे और जो भी जीतेगा <clears throat> चैंपियन बन जाएगा। इस मैच की प्रेडिक्शन तो क्या करनी, क्योंकि स्टार्टिंग से ही हम बोलते आ रहे हैं, मतलब हम क्या, मैं एटलीस्ट ऑसम ट्रूथ के लिए हम लोग रूट कर रहे हैं। डेमियन प्रीस्ट के पास से टैग टीम चैंपियनशिप जानी चाहिए, तभी फिन बैलर और इनके बीच दरार देखने को मिलेगी, तभी जजमेंट डे थोड़ी टूटती हुई दिखाई देगी। मेरे को लगता है कि अगर रिया रिप्ली जो अगर रिया रिप्ली वाला मैच पहले होता है और रिया रिप्ली टाइटल हारती है तो फिर तो इस मैच की प्रिडिक्शन भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर तो आप लिख के ले लो कि जजमेंट डे टाइटल हार रही है। ऐसा नहीं हो सकता कि रिया रिप्ली टाइटल हार गई है और ये रिटेन रख लेंगे, या अगर रिप्ली जीतती है तो फिर चांसेस है कि शायद शायद जजमेंट डे ना हारे इसमें। सो इसीलिए इसका बड़ा वैसा केस रहने वाला है, बेकी लिंच वाले मैच से इंस्पायर्ड होने वाला है। बट हाँ, मेरी प्रिडिक्शन तो यहाँ पे ऑसम ट्रूथ है। क्या भाई क्या मोमेंट होगा यार, और ट्रूथ जो है चैंपियनशिप लेके, man amazing. Jey Uso versus Jimmy Uso भी नाइट वन के लिए ही अनाउंस है और बड़ा अच्छा मैच होने वाला है ये ब्रदर वर्सेस ब्रदर मैच की prediction I am predicting Jimmy Uso. Like मेरे को पता है कि जे ऊसो अगर जीतता भी है ना तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और अगर हारता भी है तो मोमेंटम भी लूज नहीं होने वाला, क्योंकि अब सोच लो ना, रॉ में उसने कितने मैचेस जीते अभी रिसेंटली, इतना अच्छा बिल्ड होने के बाद भी, इतना अच्छा हाइप होने के बाद भी, लेकिन फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ा। तो इसलिए मेरे को लगता है jimmy uso को जीतना चाहिए, क्योंकि जे ऊसो उस लेवल तक पहुंच गया, jimmy uso को वहां तक पहुंचना पड़ेगा जब वो जीतेगा। और यार ब्रदर वर्सेस ब्रदर में wrestlemania में मैंने अपने फेवरेट को हारते हुए देखा है ऑलरेडी, तो मैं दोबारा से देख लूंगा। हाँ, मैट हार्डी जेफ हार्डी की बात कर रहा हूँ भाई, बचपन में तो बहुत बुरा लगा था यार मैट हार्डी जब जीता, मतलब मैं तो मानने को रेडी नहीं हुआ कि मैट हार्डी जीत गया, मैट हार्डी, छी यार। Bianca Belair, Jade Cargill and Naomi versus Damage Control के बीच सिक्स वुमेन टैग मैच देखने को मिलेगा। इसमें तो ऐसा मेरे कोई भयंकर प्रेडिक्शन नहीं है, कोई भी जीतो चलेगा, बट फिर भी अगर मेरे को एक पिक करना होगा, I am picking Jade Cargill की team, because come on, Jade Cargill and Bianca Belair एक साथ है। बियांका बेलेर अकेली होती है तो वो तीन को फोड़ देती है, तो ये तो दो एक साथ आने वाले, भूल जाओ कि ये हारने वाले। लैटिनो वर्ल्ड ऑर्डर यानी कि L W O, Rey Mysterio and Dragon Lee recent addition जो हुआ है versus Santos Escobar and Dirty Dominik Mysterio के बीच tag team match देखने को मिलेगा, जिसमें मेरी प्रेडिक्शन लैटिनो वर्ल्ड ऑर्डर होने वाली है Rey Mysterio and Dragon Lee, because मेरे को जहां तक लग रहा है ये मैच हुआ है ड्रैगन ली के लिए हुआ है, ड्रैगन ली को नेक्स्ट रे मिस्टीरियो स्टैब्लिश करने के लिए हुआ है, और डोमिनिक मिस्टीरियो का हील कैरेक्टर को और भी ज्यादा इंटेंसिफाई करने के लिए हुआ है, और साथ ही साथ जो गलती सिनकारा के साथ करी शायद से वो यहाँ पर ड्रैगन ली के साथ ना हो, इसीलिए मेक श्योर कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी बढ़िया से बढ़िया मोमेंट दे के निकालो, जब तक रे मिस्टीरियो तब तक यूज कर लो। That is what I think. And finally जो main event होने वाला है tag team match between the bloodline यानी कि Roman Reigns and the Rock versus Seth Rollins and Cody Rhodes और जो भी जीतेगा उसके हिसाब की स्टिपुलेशन होने वाली है। मेरी इसमें प्रिडिक्शन आपको पता ही है क्या है, हम लोग bloodline रूल्स की एक्सपेक्टेशंस कर रहे हैं। मेरे को नहीं चाहिए clean match Roman versus Cody का ना, वो होगा ही नहीं क्लीन अगर आप बोल भी दोगे तो। इसीलिए मैं चाहूंगा कि bloodline रूल्स ही रख दो, क्योंकि फिर एटलीस्ट CodyRhodes भी तो ओपन होगा कि हाँ भाई मेरी तरफ से भी कोई आ सकता है। अबे एक मिनट, bloodline रूल्स मैच है तो bloodline के ही मेंबर्स आ सकते हैं कि कोई भी आ सकता है? यार ये क्लैरिफिकेशन नहीं है, बट फिर भी मैं, मेरी प्रिडिक्शन तो यहाँ पे the Rock and Roman Reigns ही है, क्योंकि आप खुद सोचो यार, roman reigns जिसकी टाइटल हारने के इतने वो हैं कि उसको मैच, उसको मैच हारना है, वो पहले ही नहीं हार सकता। और what if इस मैच का कोई रिजल्ट ही नहीं आया? भाई साहब क्या यार, इस मैच का रिजल्ट लाना कितना मुश्किल है यार। WWE वाले राइटर का दिमाग खराब नहीं हुआ होगा ये सोच के कि भाई इस-, इसमें कौन जीतेगा यार। भाई फिर भी मैं तो रॉक एंड रोमन को ही प्रेडिक्ट करूंगा। नाइट टू के लिए हम बढ़ते हैं Seth Rollins versus Drew McIntyre world heavyweight championship के लिए मैच देखने को मिलेगा, जिसमें मेरी प्रेडिक्शन यहाँ पर drew mcintyre है। But again I don't know man, Damian Priest का cash in, maybe Seth Rollins out of nowhere जीत जाए, you never know man, anything can happen. CM Punk कुछ कर दे। आ, ये मैच भी बड़ा पेचीदा है भाई। इस बार की wrestlemania के भले हम प्रिडिक्शन नहीं कर पा रहे, I think वही मेरे को ज़्यादा चीज़ अच्छी लग रही है कि उसकी वजह से मैच पेचीदा हो रहा है। जब मैच फंसता है ना तो मज़ा आता है कि हाँ इंटरेस्टिंग तो हो गया है। इयो स्काई वर्सेस बेली, ये तो ईजी है, बेली यहाँ पर चैंपियनशिप जीत रही है, ये तो लिख के ले लो। LA Knight versus AJ Styles का मैच इन्होंने नाइट टू में रखा है for some reason, I don't know why, without championship इनकी हिम्मत हुई कि नाइट टू में इस मैच को रखा जाए। ये मैच अब किक ऑफ में भी शिफ्ट हो सकता था, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इस मैच को, अ, इस चेयर्स से जब इतना इन्वॉल्व किया गया तो ऐसा लगा कि हाँ चेयर्स मैच होना चाहिए, बट जब नहीं डाला तो फिर हमने कहा बाढ़ में जाओ। अब कौन जीतेगा, मेरी प्रिडिक्शन तो यहाँ पर एलए नाइट रहने वाली है। एजे स्टाइल्स इवन दो मेरा फेवरेट है, इवन दो जिस तरीके से लास्ट थ्री मंथ्स में उसको यूज किया बुरा लगा, बट एलए नाइट के लिए ज़्यादा लगेगा क्योंकि वो बंदा बिल्ड होते होते फुस हो रहा है, तो इसीलिए मैं नहीं चाहता वो फुस हो। Logan Paul versus Randy Orton versus Kevin Owens के केस में मेरे को लगता है लोगन पॉल अपनी टाइटल रिटेन रखेगा। आ, इस, इसमें मेरे को पता है मेरे को चांसेस होने के, अ, गलत होने के चांसेस ज़्यादा हैं, बट रैंडी ऑर्टन और केविन ओवेंस कर सकते हैं हरकत कि भैया एक दूसरे से ही लड़ ली लास्ट में और लोगन पॉल ने आके मजे ले लिए, ये चांसेस मेरे को ज़्यादा लग रहे हैं। और ऊपर से यार आप सोच रहे हो wrestlemania की रिंग पे बड़ा बड़ा प्राइम की बॉटल छपी होगी, आपको लग रहा है कि वो मोटिवेशन के साथ लोगन पॉल हारेगा? ना, भूल जाओ भाई। The pride यानी कि Bobby Lashley, Angelo Dawkins and Montez Ford versus the Final Testament यानी कि कैरियन क्रॉस, एकाम एंड रेजर के बीच six man Philadelphia street fight देखने को मिलेगी। और पता है ये कौन सा मैच होने वाला है? ये वो जो लास्ट ईयर हमें देखने को मिला था ब्रॉन स्ट्रोमन रिकोशे वर्सेस वो टैग मैच था ना फेटल फोर वाला, वो ये होगा जो कि अनएक्सपेक्टेड है, पर ये भयंकर हमें, अ, एंटरटेनमेंट दे के जाएगा। मेरी इससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हो गई है और यही नहीं करना था शायद, क्योंकि उस टाइम पे हमारी एक्सपेक्टेशन नहीं थी इसलिए उसने फोड़ दिया था। अब इससे एक्सपेक्टेशन है तो पता नहीं क्या हो जाएगा, तो इसीलिए नहीं है भाई एक्सपेक्टेशन कुछ नहीं है। मेरी विनर की जो प्रिडिक्शन है वहाँ पर ये the final testament के लिए रहने वाली है, कैरियन क्रॉस की टीम के लिए मेरी प्रिडिक्शन है। And finally Roman Reigns versus Cody Rhodes undisputed universal championship, कौन सी स्टिपुलेशन होगी?
You never know. क्या bloodline बार्ड होगी, क्या bloodline रूल्स होगा, वो तो नाइट वन से पता चलेगा। बट क्या cody rhodes की story Finish होगी या नहीं, अल्टीमेटली ये है। और इसी के लिए ज़्यादातर लोग सोच रहे होंगे कि भाई क्या होगा क्या होगा। I think हो जाएगी। I think इस बार story Finish हो रही है। डॉक्यूमेंट्री जिस तरीके से roman reigns की आई, मेरे को लग रहा है कि हाँ अब तो जा रहा है, अब हमें फाइनली बाय बाय करने के लिए अपने हाथ को ऊपर कर देना चाहिए। अगर आप roman reigns के फैन हो आप सपोर्ट कर सकते हो, बट रेडी भी रहना कि क्या पता cody rhodes भी टाइटल जीत जाए, चांसेस पूरे के पूरे। So I am I am really enjoying this कि हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे because इतना फिफ्टी फिफ्टी मामला हो चुका है। एंड uh, अब तो WWE को क्रेडिट देना चाहिए ना, because आप लोग हमेशा कहते थे कि यार WWE बेकार है क्या यार, जब पता ही रहता है कि कौन जीतने वाला है। अब तो नहीं पता भाई, आप कह के दिखा दो कि आप गारंटी, हाँ वैसे गारंटी तो बोल ही सकते हैं, मैं ही बोल सकता हूँ गारंटी है भाई cody rhodes जीतेगा, बट किस चीज़ की गारंटी? कोई स्टिपुलेशन लेके दिखाओ फिर मानेंगे। स्टिपुलेशन मैं कोई नहीं ले रहा, ऑलरेडी ये खुद कंफ्यूज है कि कौन सी स्टिपुलेशन लगेगी, तो भाई मैं कहाँ से इसमें स्टिपुलेशन बीच में घुसा हूँ। Anyways that's it for this video. Definitely comments में आप अपनी प्रेडिक्शन लिख के बताना, कमेंट्स में लिखो अपनी प्रेडिक्शन सारे मैचेस की, जिसकी भी सही होगी, देखते करते हैं फिर उसका कुछ इंतजाम। कमेंट्स में लिखना। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ ट्राइबल चीफ मेरी जान बट वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करके मान। uh, ये तू ही तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से है बड़ा पंगा करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan. 3dxchetan, 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan.